नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नगर निकाय चुनाव को लेकर सरकार का फैसला, Ranchi आदित्यपुर में एसटी मेयर, धनबाद में एससी। राज्य सरकार ने चक्रानुक्रम रोस्टर सिस्टम के आधार पर नगर निकाय के एकल पदों के आरक्षण का नियम बदलने का निर्णय लिया है। इस निर्णय को कैबिनेट की स्वीकृति मिल गई है। नगर निकायों में चार से पाँच महीने में चुनाव होने के आसार हैं। इसके लिए राज्य सरकार ने आबादी के आधार पर आरक्षण का सिद्धांत अपनाने का निर्णय लिया है। जिस नगर निकाय क्षेत्र में जिस वर्ग की आबादी अधिक होगी, उसे ही अध्यक्ष पद का हक मिलेगा। इस प्रकार Ranchi और आदित्यपुर जैसे निकायों में मेयर अथवा अध्यक्ष पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित होंगे। वहीं धनबाद में यही पद अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हो जाएगा। बोकारो और देवघर में सामान्य वर्ग के लोग मेयर बन सकते हैं। इसके लिए अभी जनसंख्या अनुपात का अधिकृत तौर पर आकलन किया जाएगा। यह आकलन कर रिपोर्ट बन जाने के बाद ही सभी निकायों में अप्रैल मई में चुनाव कराए जा सकते हैं। कैबिनेट ने इसके साथ ही बुधवार को कुल उनतीस प्रस्तावों को स्वीकृति प्रदान कर दी है। ममता देवी को नहीं चाहिए जेल में कोई सुविधा, बच्चे की चिंता। 8 दिसंबर को दोषी करार दिए जाने के बाद रामगढ़ विधायक ममता देवी के लिए 13 दिसंबर की रात और 14 दिसंबर की सुबह बहुत भारी रही। ऐसा नहीं है कि वे पहली बार जेल गई है या फिर उन्हें जेल से डर लग रहा है। उन्हें चिंता सिर्फ अपने चार माह के बच्चे की है, जिसे वह स्तनपान करा रही थी। विधायकी जाने का जरा सा मलाल नहीं है, परंतु उन्हें इस बात का दुख है कि उनके साथ आए अन्य ग्रामीणों का परिवार कैसे चलेगा। रामगढ़ विधायक ममता देवी ने ये बातचीत के दौरान कारागार प्रशासन से कही। राजनीतिक बंदियों को मिलने वाली सुविधा को लेकर जेल प्रशासन उनसे बात करने गया था। जानकारी के अनुसार ममता देवी ने विशेष सुविधाएँ लेने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि वे सामान्य महिलाएँ और विशेष कुछ नहीं चाहिए। मंगलवार रात विधायक ने भोजन नहीं लिया, बुधवार को नाश्ता भी नहीं किया। दोपहर में अन्य महिला बंदियों के आग्रह पर हल्का भोजन किया है। देवघर रोपवे हादसा और Ranchi हिंसा की जांच लंबित पर राज्यपाल ने मांगा जवाब। राज्यपाल रमेश बैस ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को पत्र लिखकर राज्य में घटित दो विशेष घटनाओं की तरफ ध्यान आकृष्ट कराया है। उन्होंने जिक्र किया है कि 10 अप्रैल 2022 को देवघर जिला में त्रिकुट पहाड़ी पर रोपवे दुर्घटना हुई थी। उस दुर्घटना की जांच के लिए राज्य सरकार ने 19 अप्रैल 2022 को एक समिति गठित की थी। समिति को दो माह में जांच प्रतिवेदन समर्पित करना था। इसी तरह Ranchi शहर में 10 जून 2022 को सांप्रदायिक हिंसा और पुलिस फायरिंग की गंभीर घटना हुई थी। इस घटना की जांच के लिए राज्य सरकार ने वरीय पदाधिकारियों की एक समिति का गठन भी किया था, जिसे दो माह में जांच प्रतिवेदन देना था। इन दोनों घटनाओं के संबंध में अभी तक संबंधित जांच समितियों ने कोई जांच प्रतिवेदन राज्य सरकार को नहीं दिया है। राजभवन की ओर से मुख्य सचिव से इस विषय पर जानकारी मांगी गई थी, जिसके जवाब में सिर्फ देवघर रोपवे दुर्घटना से संबंधित एक अपूर्ण प्रतिवेदन प्रेषित किया गया।
सरकारी स्कूलों की रसोईया के लिए बनेगी नियुक्ति नियमावली, मंत्री जगरनाथ महतो। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में मध्याह्न भोजन बनाने वाली रसोईया के लिए Hemant सरकार नियमावली बनाकर कई सुविधाएँ मुहैया कराएगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास पर आंदोलनरत रसोईया संघ के प्रतिनिधियों से वार्ता करते हुए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसकी घोषणा की है। बता दें, राज्य में इनकी संख्या लगभग नवासी हजार के करीब है। रसोईया संघ के द्वारा लंबे समय से यह मांग की जा रही थी कि उनका स्थायीकरण किया जाए और मानदेय में वृद्धि की जाए। वार्ता के दौरान साल में 10 महीनों के मानदेय के बजाय 12 महीने का मानदेय और एक्सीडेंटल पॉलिसी की मांग पर भी सहमति बनी है। शिक्षा मंत्री ने यह स्वीकार किया है कि उनका मानदेय काफ़ी कम है और मानदेय बढ़ाने पर भी सरकार विचार करेगी। उन्होंने कहा है कि छः सौ रुपये केंद्र की तरफ से आता है और चौदह सौ रुपये राज्य सरकार देती है, यानी उन्हें एक माह का मानदेय दो हज़ार रुपया मिलता है। Jharkhand में 15 दिसंबर से धान खरीद की शुरुआत। राज्य सरकार इस वर्ष 15 दिसंबर से धान खरीद की शुरुआत कर रही है। इस संबंध में खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बताया है कि विभागीय तैयारी के अनुसार सरकार ने इस बार भी किसानों से 8 लाख टन धान खरीद का लक्ष्य निर्धारित किया है। बता दें, धान बिक्री को लेकर करीब 3 लाख किसानों ने रजिस्ट्रेशन भी कराया है। इस वर्ष हर प्रखंड के लैप्स में करीब 600 धान क्रय केंद्र बनाने की तैयारी है। इन केंद्रों पर किसान सरकार द्वारा निर्धारित दर पर धान बेच सकते हैं। इस वर्ष सुखाड़ की वजह से पैदावार कम होने के आसार हैं, जिस पर विभाग मंथन कर रहा है। इसके बावजूद इस वर्ष राज्य सरकार ने 8 लाख टन धान खरीदने का लक्ष्य तय किया है। वित्त रहित शिक्षण संस्थानों को छात्रों की संख्या के आधार पर मिलेगा अनुदान। Jharkhand के वित्त रहित शिक्षण संस्थानों को छात्र छात्राओं के नामांकन पर दोगुना अनुदान मिलेगा। इसके लिए स्लैब तैयार किए गए हैं। सामान्य कॉलेजों को अनुदान के लिए छात्र छात्राओं की अलग संख्या रखी गई है, जबकि महिला बीस हज़ार से कम आबादी वाले इलाके, एस सी एस टी बहुल क्षेत्र और दिव्यांग कॉलेजों में नामांकन छात्र छात्राओं के लिए अलग अनुदान निर्धारित किया गया है। कॉलेजों में भी जहां विज्ञान की पढ़ाई नहीं होती है वहां अनुदान कम मिलेगा, जबकि जहां तीनों संकायों की पढ़ाई होती है वहां ज़्यादा अनुदान दिया जाएगा। Jharkhand में पहली बार मुसहर परिवार को मिलने लगा योजनाओं का लाभ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर शुरू की गई सरकार आपके द्वार कार्यक्रम से वंचित समाज के लोगों को योजनाओं से जोड़ने की कड़ी को मजबूत करने में काफ़ी सफलता मिल रही है। वर्षों से विभिन्न योजनाओं के लाभ से वंचित मुसहर समाज के लोगों को पहली बार सरकार की विभिन्न योजनाओं से जोड़ा जा रहा है। बता दें, गढ़वा के कल्याणपुर पंचायत स्थित धर्मडीहा से इसकी शुरुआत कर दी गई है। पंचायत में रहने वाले 77 मुसहर परिवार के लोगों का डोर टू डोर सर्वे कराकर उन्हें शत प्रतिशत सरोजन पेंशन योजना, मुख्यमंत्री पशुधन योजना, राशन कार्ड एवं 10 परिवार को बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास स्वीकृत किया गया है।
कुर्मी कुर्मी को एसटी सूची में शामिल करे खीरू महतो। Jharkhand प्रदेश जदयू के अध्यक्ष सह सांसद खीरू महतो ने राज्यसभा के मौजूदा सत्र में एससी एसटी संशोधन बिल पर बहस में भाग लेकर कुर्मी कुर्मी को एसटी दर्जा देने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand, बंगाल व उड़ीसा के कुर्मी कुर्मी 1931 तक आदिवासी थे। इसकी आबादी Jharkhand में करीब 22 प्रतिशत है। उन्होंने कहा है कि लगातार ये लोग एसटी सूची में शामिल करने के लिए संघर्षरत हैं। उन्होंने आसन के माध्यम से केंद्र सरकार से Jharkhand, बंगाल व उड़ीसा के कुर्मी कुर्मी को एसटी में शामिल करने की मांग की है। समय पर काम करे अफसर, नहीं तो होगी कार्रवाई। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि हम भाईचारे की राजनीति करते हैं और विरोधी जातिवाद की। मुख्यमंत्री खतियान जोहार यात्रा के दौरान मंगलवार को लोहरदगा में सभा को संबोधित कर रहे थे। इससे पहले अधिकारियों की बैठक में सीएम ने निर्देश दिया है कि काम में ढिलाई बिल्कुल नहीं चलेगी। पदाधिकारी तय समय सीमा के अंदर काम करे, अन्यथा कार्रवाई के लिए तैयार रहे। बाद में आयोजित सभा में सीएम ने दावा किया है कि 20 सालों में पहली बार सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के जरिए अधिकारी गांवों में पहुंचे हैं, जनता की समस्याओं का समाधान किया है। सातवीं से दसवीं जेपीएससी परीक्षा के अंक संग दस्तावेज भी होंगे अपलोड। हाई कोर्ट ने जेपीएससी को सातवीं से दसवीं जेपीएससी परीक्षा के मार्क्स समेत अन्य दस्तावेज वेबसाइट पर अपलोड करने का निर्देश दिया है। मंगलवार को Jharkhand High कोर्ट में जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने वेबसाइट पर अपलोड नहीं किए जाने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई में यह निर्देश दिया। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से जेपीएससी से कहा है कि एक सप्ताह में अभ्यर्थियों के मार्क्स समेत अन्य दस्तावेज वेबसाइट पर अपलोड करे। हालांकि जेपीएससी की ओर से इस मामले में जवाब दाखिल करने के लिए अदालत से समय की मांग किया गया। अदालत इस मामले में अगली सुनवाई 20 दिसंबर को निर्धारित की है। Jharkhand में पाँच साल से अधिक पुराने केस की जांच दिसंबर 2022 तक पूरा करे एडीजी। Jharkhand में पाँच वर्ष या उससे पुराने सभी कांडों की जांच इसी वर्ष यानी दिसंबर 2022 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इसको लेकर बुधवार को Jharkhand पुलिस मुख्यालय में एडीजी अभियान संजय आनंद लाटकर ने Jharkhand के सभी जिलों के एसपी, डीआईजी और सीआईडी के पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की है। इस समीक्षा बैठक के दौरान लंबित कांडों के निष्पादन को लेकर एडीजी अभियान ने जानकारी ली। जारी किए गए निर्देश राज्य में पाँच वर्ष या उससे भी पुराने सभी कांडों की जांच दिसंबर 2022 तक पूरा करने का लक्ष्य राज्य पुलिस मुख्यालय ने दिया है। बुधवार को बैठक के दौरान सभी जिलों में लंबित कांडों की जानकारी एडीजी ने ली है। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामला, जेएसएससी ऑफिस पहुंची सोनी कुमारी। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 मामले में सुर्खियों में रही सोनी कुमारी बुधवार को सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए पुलिस सुरक्षा के बीच Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग दफ्तर पहुंची। सोनी कुमारी के अलावा इस केस में प्रार्थी बने 123 अन्य अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन की तारीख भी बुधवार को ही सुनिश्चित थी। आयोग कार्यालय में इस मामले में शेष अन्य पिटीशन का सर्टिफिकेशन वेरिफिकेशन गुरुवार 15 दिसंबर को किया जाएगा।
इधर छात्रों के धमकी को देखते हुए सोनी कुमारी को टाटी सिलवे थाना पुलिस के द्वारा एस्कॉर्ट करके जेएसएससी कार्यालय तक सुबह साढ़े दस बजे पहुंचाया गया। ईडी की कार्रवाई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुँची Jharkhand सरकार। सुप्रीम कोर्ट ने Jharkhand सरकार की उस याचिका को सुनवाई के लिए स्वीकार कर लिया है, जिसमें ईडी की ओर से Jharkhand पुलिस के अफसरों को समन भेजे जाने को चुनौती दी गई है। बुधवार को Jharkhand सरकार ने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में मेंशन किया है। कोर्ट ने कहा है कि दिसंबर में हो रही छुट्टियों के बाद जनवरी में इस मामले की सुनवाई की जाएगी। Jharkhand सरकार ने जिस मामले में ईडी की कार्रवाई को गलत और अधिकार क्षेत्रों का उल्लंघन बताते हुए याचिका दायर की है, वह 2020 में साहिबगंज जिले के बड़हरवा टोल प्लाजा टेंडर विवाद से संबंधित है। शिक्षक पद सृजन को लेकर शिक्षक संघ ने किया प्रदर्शन। शिक्षक पद सृजन में भेदभाव को लेकर जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा बीएड प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने बुधवार को राजभवन के समक्ष प्रदर्शन किया। बड़ी संख्या में बीएड प्रशिक्षित शिक्षक इसमें शामिल हुए। शिक्षकों ने राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपते हुए इस दिशा में कार्रवाई करने की मांग की। शिक्षकों का कहना था कि राज्य के 510 प्लस टू उच्च विद्यालयों में अध्यापन के लिए शिक्षक पद सृजन करने में शिक्षा विभाग ने भेदभाव किया है। संघ के सचिव डिगेंद्र कुमार और सृजन हाईबुरु ने कहा है कि राज्य में भाषा को चार श्रेणी में रखा गया। पहली हिंदी, दूसरी अंग्रेजी, तीसरी संस्कृत, उर्दू, फारसी और अरबी और चौथी जनजातीय भाषा समूह में कुड़ुख, मुंडारी, संथाली हो और खड़िया तथा क्षेत्रीय भाषा समूह में नागपुरी, पंचपरगनिया, खोरठा, कुरमाली, उड़िया, बंगला भाषा शामिल हैं। Hemant कैबिनेट ने उनतीस प्रस्ताव पर लगाई मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में कैबिनेट की बैठक हुई। प्रोजेक्ट भवन में चली इस बैठक में मंत्री आलमगीर आलम, मंत्री चंपई सोरेन, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, मंत्री सत्यानंद भोक्ता, मंत्री जोबा मांझी, मंत्री मिथिलेश ठाकुर सहित कई मौजूद हैं। कैबिनेट में उनतीस प्रस्ताव पर मुहर लगी है। बता दें, एनएमएस की सेवा विभिन्न विभागों में लेने की स्वीकृति प्रदान की गई। वहीं राज्य सरकार के अपर सचिव, मुख्य सचिव को आवासीय कार्यालय उपलब्ध कराने की स्वीकृति प्रदान की गई। रामगढ़ के गोला प्रखंड के निमरा गाँव में बीएसएनएल टावर लगाने की स्वीकृति। Jharkhand भवन नई दिल्ली के वर्ग दो, तीन और चार के कर्मचारी को विशेष दिल्ली भत्ता की स्वीकृति। पंचम विधानसभा के नौ मानसून सत्र का सत्रावसान की स्वीकृति। शीतकालीन सत्र आहूत करने की स्वीकृति प्रदान की गई। वहीं बाबू दिनेश सिंह विश्वविद्यालय विधेयक, जैन विश्वविद्यालय विधेयक, सोना देवी विश्वविद्यालय विधेयक की अनुमोदन की स्वीकृति, नगरपालिका अधिनियम 2011 में संशोधन की स्वीकृति। वहीं मनरेगा मजदूरों के अनुग्रह राशि में बढ़ोतरी, दुर्घटना मृत्यु होने पर पचहत्तर हज़ार से अब दो लाख रुपए, सामान्य मृत्यु पर तीस हज़ार की जगह एक लाख रुपए मिलेगा।
चतरा में चार साल बाद फिर लौटा लाल आतंक। करीब चार वर्षों से शांत चतरा की धरती पर एक बार फिर लाल आतंक लौट आया है। महज हफ्ते भर के भीतर दो घटनाओं को अंजाम देते हुए माओवादियों ने पुलिस को खुली चुनौती दे दी है। माओवादियों ने इन दो घटनाओं के माध्यम से अपनी उपस्थिति का एहसास कराकर हड़कंप मचा दिया है। इन घटनाओं ने न सिर्फ शांति बहाली के प्रयासों पर पानी फेर गया, बल्कि पोस्ता की खेती को बल भी दिया है। आशंका जताई जा रही है कि फिलहाल पोस्ता की खेती ही माओवादियों की अर्थव्यवस्था का आधार है। जानकारी का दावा है कि स्पेशल रीजनल कमेटी के सदस्य गौतम पासवान के नेतृत्व में भाकपा माओवादी को पुनर्जीवित करने की साजिश रची गई है। मुख्यमंत्री का रेलवे अधिकारियों पर गंभीर आरोप। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य में अवैध खनन और परिवहन में रेलवे के अधिकारियों की संलिप्तता का बड़ा आरोप लगाया है। बुधवार को रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को पत्र लिखकर मुख्यमंत्री ने बताया है कि साहिबगंज समेत अन्य जिलों में अवैध खनन को बढ़ावा देने में रेलवे और उनके पदाधिकारी भी मिलीभगत प्रतीत होती है। उन्होंने बताया है कि राज्य सरकार ने इसकी जाँच के लिए उच्च स्तरीय समिति के गठन का निर्णय लिया है। इसमें रेलवे से भी सहयोग की अपेक्षा है। फिलहाल अवैध खनन को रोकने में रेलवे के अधिकारी राज्य सरकार को सहयोग नहीं कर रहे हैं। Jharkhand में भी आरजेडी जेडीयू की जुगलबंदी। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा तेजस्वी यादव को आगे करने के बाद यह तय माना जा रहा है कि आरजेडी और जेडीयू की राजनीतिक दोस्ती Jharkhand में भी बढ़ेगी। जेडीयू और आरजेडी की यह दोस्ती सत्तारूढ़ गठबंधन के लिए चुनौती साबित हो सकता है। बता दें, आरजेडी और जेडीयू यदि Jharkhand में साथ आते हैं तो दोनों मिलकर अधिक सीटों के लिए दावेदारी करेंगे। इससे Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के लिए स्थिति असहज हो सकती है। जेडीयू और आरजेडी यदि Jharkhand में अपना प्रभाव बढ़ाते हैं तो ऐसी स्थिति में तालमेल जारी रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सीटों को लेकर खींचाताना भी होगा। गिरिडीह के बेंगा बांध में जमीन माफिया ने ग्रामीण पर की फायरिंग। गिरिडीह जिला अंतर्गत बेंगा बांध मधुपुर मुख्य मार्ग के सोनवाडीह मैदान की घेराबंदी के लिए बुधवार की सुबह डेढ़ सौ मजदूरों को उतार दिया गया। भूमाफिया के मंसूबे की भनक लगते ही सोनवाडीह गांव से जमीन के दावेदार अतिक्रमण रोकने के लिए काफी संख्या में ग्रामीण नगाड़ा लेकर पहुंच गए। देखते ही देखते दोनों पक्ष से माहौल तनावपूर्ण हो गया। जानकारी मिलने के बाद बेगाबांध पुलिस उक्त स्थल पर पहुंची और स्थिति को देखते हुए तत्काल कार्य को रोकने का निर्देश मजदूरों को दिया। बिहार में जहरीली शराब पीने से 30 लोगों की मौत। बिहार के सारण जिले के मशरक और इसुआपुर थाना क्षेत्र में 30 लोगों की संदिग्ध मौत हो गई है, जबकि कई बीमार लोग अस्पताल में इलाजरत हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि सभी की मौत जहरीली शराब पीने से हुई है। हालांकि प्रशासन जहरीली शराब पीने से मौत की पुष्टि नहीं कर रहा। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
घटना से आक्रोशित ग्रामीणों की मौके पर भीड़ उमड़ पड़ी है। ग्रामीणों की भीड़ ने एसएच तिहत्तर और एसएच नब्बे पर आवागमन बाधित कर दिया है। वहीं इतनी बड़ी घटना होने के बाद भी किसी भी तरह की प्रशासनिक पहल दिखाई नहीं दे रही। इलाके के लोगों को आवागमन में परेशानी हो रही है। मौके पर गाड़ियों की कतारें भी लग गई है। पंकज मिश्रा के खिलाफ सुनवाई 23 दिसंबर को होगी। एक हज़ार करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग मामले के आरोपित पंकज मिश्रा सहित तीन आरोपियों के खिलाफ आरोप गठन के बिंदु पर सुनवाई अब 23 दिसंबर को होगी। इस मामले में कोर्ट में बुधवार को आरोप गठन के बिंदु पर सुनवाई निर्धारित थी, लेकिन ईडी की ओर से अदालत से समय की मांग की गई। अदालत ने समय देते हुए अगली सुनवाई 23 दिसंबर को निर्धारित की है। मामले में पंकज मिश्रा के साथ प्रेम प्रकाश उर्फ पीपी एवं बच्चू यादव ट्रायल फेस कर रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.